सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, आज हम अब कहाँ दूसरे के दुख से दुखी होने वाले पृष्ठ संख्या 113 से आरंभ करेंगे। मैं आशा करता हूँ कि पिछली कक्षा में इस पाठ से जुड़ा हुआ जो भी व्याख्या मैंने किया, वह सब बच्चों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम देर न करते हुए आज की कक्षा आरंभ करते हैं। ग्वालियर में हमारा एक मकान था। उस मकान के दालान में दो रोशनदान थे। उसमें कबूतर के एक जोड़े ने घोंसला बना लिया था। एक बार बिल्ली ने उचक कर दो में से एक अंडा तोड़ दिया। मेरी माँ ने देखा तो उसे दुख हुआ। उसने स्टूल पर चढ़कर दूसरे अंडे को बचाने की कोशिश की। इस, लेकिन इस कोशिश में दूसरा अंडा उसी के हाथ से गिरकर टूट गया। कबूतर परेशानी में इधर उधर फड़फड़ा रहे थे। उसकी आंखों में दुख देखकर मेरी माँ की आंखों में आंसू आ गए। इस गुनाह को खुदा से मुआफ़ कराने के लिए उसने पूरे दिन का रोज़ा रखा। दिन भर कुछ खाया पिया नहीं, सिर्फ रोती रही और बार बार नमाज पढ़ पढ़कर खुदा से इस गलती को मुआफ़ करने की दुआ मांगती रही। इस अनुच्छेद में लेखक अपने ग्वालियर वाले घर का जिक्र करता है और कहता है कि ग्वालियर में जो मेरा मकान था, उस मकान में जो दालान था, उस दालान में दो रोशनदान थे। रोशनदान अर्थात पहले के ज़माने में रोशनी आने के लिए थोड़ा सा जगह छोड़ा जाता था। उसी में कबूतर के एक जोड़े ने घोंसला बना लिया था। घोंसला बनाने के बाद उसमें उसके दो अंडे भी रखे हुए थे। एक बार बिल्ली कूद कर दो में से एक अंडा तोड़ देती है। जब लेखक की माँ यह सब देखती है तो उसे दुख होता है और वह यह सोचती है कि क्यों ना मैं एक अंडे को बचा लूँ, क्योंकि दूसरा तो बिल्ली ने तोड़ ही दिया। इस कोशिश में वह स्टूल पर चढ़कर अंडे की बस, अंडे को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन इस कोशिश में दूसरा अंडा भी उसके हाथ से गिरकर टूट जाता है। कबूतर अब बहुत परेशान हो जाते हैं इधर उधर फड़फड़ाने लगते हैं। वो बेजुबान है, हमसे कुछ कह तो नहीं सकते, परंतु उनकी जो फड़फड़ाहट है उससे पता चल रहा है कि वह बहुत दुखी है, परेशान है। उनको दुखी देखकर लेखक की माँ की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं और वह अपनी अनजाने में हुई गलती से खुदा से माफ़ी मांगती है और उस दिन पूरे दिन का रोज़ा रखती है। वह कुछ खाती पीती नहीं है उस दिन, सिर्फ रोती रहती है और बार बार नमाज पढ़कर खुदा से यही कहती है कि हे खुदा, हे भगवान, हे ईश्वर, अनजाने में मुझसे गलती हुई है, मुझे माफ़ कर देना।
ग्वालियर से मुंबई की दूरी ने संसार को काफ़ी कुछ बदल दिया है। वर्सोवा में जहाँ आज मेरा घर है, पहले यहाँ दूर तक जंगल था, पेड़ थे, परिंदे थे और दूसरे जानवर थे। अब यह समंदर के किनारे लंबी चौड़ी बस्ती बन गई है। इस बस्ती ने न जाने कितने परिंदे चरिंदों से उनका घर छीन लिया है। इनमें से कुछ शहर छोड़कर चले गए हैं, जो नहीं जा सके हैं, उन्होंने यहाँ वहाँ डेरा डाल लिया है। इनमें से दो कबूतरों ने मेरे फ्लैट के एक मचान में घोंसला बना लिया है। बच्चे अभी छोटे हैं। उनके खिलाने पिलाने की ज़िम्मेदारी अभी बड़े कबूतरों की है। वे दिन में कई कई बार आते जाते हैं और क्यों ना आए जाए, आखिर उनका भी घर है। लेकिन उनके आने जाने से हमें परेशानी होती है। वे कभी किसी चीज़ को गिराकर तोड़ देते हैं, कभी मेरी लाइब्रेरी में घुसकर कबीर या मिर्ज़ा गालिब को सताने लगते हैं। इस रोज़ रोज़ की परेशानी से तंग आकर मेरी पत्नी ने उस जगह जहाँ उनका आशियाना था एक जाली लगा दी है। उनके बच्चों को दूसरी जगह कर दिया गया है। उनके आने की खिड़की को भी बंद किया जाने लगा है। खिड़की के बाहर अब दोनों कबूतर रात भर खामोश और उदास बैठे रहते हैं। मगर अब न सुलेमान है जो उनकी ज़ुबान को समझकर उनका दुख बांटे, न मेरी माँ है जो इनके दुखों में सारी रात नमाजे में काटे। इस अनुच्छेद में लेखक यह कह रहा है कि लेखक अब अपने ग्वालियर वाले घर में नहीं रहता, वह बम्बई में बस गया है, जहाँ पे उसका घर है, उस जगह का नाम है वर्सोवा। ग्वालियर से मुंबई की दूरी ने संसार को काफ़ी कुछ बदल दिया है। लेखक का जहाँ आज घर है वर्सोवा में, वहाँ किसी ज़माने में दूर दूर तक जंगल थे, पेड़ थे, परिंदे थे और बहुत सारे दूसरे जानवर थे। लेकिन अब यहाँ समुद्र के किनारे बहुत लंबी चौड़ी लोगों की बस्ती बन गई है। इस बस्ती ने न जाने कितने ही परिंदों को उनके घर से बेघर कर दिया। अर्थात बस्ती को बनाने के लिए जंगल को काटा गया होगा और जंगल काटने की वजह से जो परिंदे हैं उनका घोंसला उजड़ गया होगा। उन परिंदों में से कुछ शहर छोड़कर चले गए होंगे और जो परिंदे नहीं जा सके वे यहीं कहीं आसपास, अर्थात किसी के घरों के ऊपर, खिड़की के ऊपर, छतों के ऊपर अपना डेरा डाल लिया होगा। उसी में से एक कबूतर के जोड़े ने लेखक के फ्लैट के मचान पर भी अपना घोंसला बना लिया था। उनके बच्चे हैं, बच्चे अभी छोटे हैं। उनको खाना खिलाने और पिलाने की ज़िम्मेदारी अभी भी बड़े कबूतरों की है। वे दिन में कई कई बार आते जाते रहते हैं।
अपना घर समझकर, अपना हक समझकर वे आते जाते रहते हैं और लेखक का भी यही मानना है कि क्यों ना आए, उनका भी तो घर है। लेकिन कबूतरों के बार बार आने जाने से लेखक और उसकी पत्नी को परेशानी होती है। वो इसलिए क्योंकि वो घर के अंदर किसी चीज़ को गिराकर तोड़ देते हैं या लेखक की जो लाइब्रेरी है उसमें घुसकर कबीर या मिर्ज़ा गालिब की किताबें फाड़ देते हैं। इस रोज़ रोज़ से परेशानी से तंग आकर लेखक की पत्नी जहाँ कबूतरों का आशियाना था, जहाँ पर उसका घोंसला था, वहाँ पर एक जाली लगा देती है और उनके बच्चों को वहाँ से निकाल कर दूसरे जगह कर देती है। जिस खिड़की से कबूतर आते थे उस खिड़की को भी बंद कर दिया गया है। खिड़की के बाहर अब दोनों कबूतर चुपचाप रहते हैं, खामोश रहते हैं, बैठे रहते हैं। लेखक यह भी कह रहा है कि अब ना तो सुलेमान है जो कबूतरों की जुबान समझकर उनका दुख बांटे और ना ही लेखक की माँ है जो उनकी दुखों में सारी सारी रातें नमाज पढ़कर काटे। अर्थात पुराने ज़माने में जो लोग होते थे वो सिर्फ इंसानों नहीं बल्कि दूसरे जीव जंतुओं के दुखों को समझते थे और उनको दुखी देखकर वे खुद भी दुखी होते थे। इसलिए लेखक ने इसका शीर्षक रखा है, Ab Kahan Dusre Ke Dukh Se Dukhi Hone Wale। लेखक की जो पत्नी है उन कबूतरों को बाहर कर कर उसे ज़रा भी तकलीफ़ नहीं हो रही है, वो तो उल्टा खुश हो रही है कि कहीं हमें तकलीफ़ नहीं हो रही है, हम बिल्कुल अच्छे से हैं। लेखक ने अंत में एक और शेर लिखा है, नदियाँ सींचे खेत को, तोता कुतरे आम, सूरज ठेकेदार सा सबको बांटे काम। नदियाँ जहाँ से गुजरती है वो ये नहीं देखती है कि इसे इंसान पी रहा है कि जानवर पी रहा है। तोता भी किसी भी बगीचे में जाकर आम कुतर लेता है, वो यही नहीं देखता कि वह इंसानों का है या किसी और जानवर का है या किसका है, नहीं देखता। सूरज भी यह नहीं देखता कि केवल इंसानों को ही धूप देनी है, वो सभी प्रकार के जीव जंतुओं यहाँ तक कि पेड़ पौधों को भी धूप बांटने का काम करता रहता है। मेरे प्यारे बच्चों, आज का पाठ समाप्त हुआ। धन्यवाद। सबका दिन शुभ हो।